आपके आसपास जो पशू हैं उनकी भी चिंता करनी हैं लॉक्डाउन के दौरान अनेक पशू के आसपास भी एक बहुत ही गहरा संकट छा गया है लॉक्डाउन के दौरान अपने आसपास जी रहे पशू की भी देखरेक कीजिए कुछ सुना से डायलोग लग रहा है किनका है यह अपने प्रधान मंत्री जी का है जब लॉक्डाउन लगा था 23 मार्च को तब उन्होंने घोशना की थी और फिर क्या हुआ फिर क्या हुआ डॉक्स को खाना खिलाना और मेरी एक डॉग लवर है उन्होंने मुझे बोला कि तो यहां के आसपास जी रहे लोगों को नहीं समझ वाया नहीं उनको यह समझ में नहीं आया ना डॉगी टाइजेशन को अगर फॉलो करते और समझते तो सारी चीज़े जैसे मैं आप समझें मैं यहीं समझें कि हर नागरी की जिम्मेदारी है सिर्फ एक ही इंसान को नहीं खिलाने से नहीं होगा सभी को खिलाना पड़ेगा और हर एक इंसान अगर एक कुत्ते की भी जिम्मेदारी ले ले लेता है तो हम जैसे डॉग लोवर को बालतिया लेकर गूमना नहीं पड़ेगा तो अभी आपके साथ में क्या प्रॉब्लम आदी है आज तो लॉगडाउ लगा था तब आपने इंचाउदा डॉक्स को भोजन नियमित रूप से लाला करते अपना पेट कार्ट कारते अपने जेब से पैसा खर्चा करकर मुझे कोई नगर निकम नहीं दे रही है ना कोई सरकार दे रही है अच्छा फिर क्या हुआ कि लोगडाउन खटम हो गया त तो है निकी पानी में से कुछ भोजन मिल जाएगा तो फिर आपने continue रखा है तो आज 2-3 साल हो गए आप continue करें तो फिर क्या हुआ अब उसमें इसा प्रोब्लम है कि जैसे 14 में से मैंने साथ का नजबंदी करवा दी थी वो भी आपी ने करा ही पबलिक में आस पास में किसी तो अगर मतलब चाय डॉक्स ने बच्चे दिये तो छे बच्चे दिये तो चोविस बच्चे हो जाएंगे तो अब उसके बाद क्या इन लोगों ने अब्जेक्शन लिया किस ने पास यह मतलब सीनियर सिटीजन गार्डन के अध्यक्षय जो उन्होंने कि आप आना यहां वहां धादर खाना नहीं थिलाएंगे और डॉक्स अपने घर ले जाओ अच्छा अग्यान नागरेक हैं हां अटनो नहीं जा सकते हैं क्यों लेकर जाएंगे वही ना मैने तो अपनी जिम्मेदार यह नागरिके हिजाब से निभाई है उनको नस्बंदी भी करवाई भोछ के बाद इन्हों ने जिस गेट से में खाना देती थी उस गेट को इन्हों ने पर्मानेट लॉक कर दिया अच्छा जी तो जो अंदर चार फीमेल डॉग्स हैं वो तो मम्मी बनने के लिए रेडी हैं तो अब उसका कौन जिम्मेदार रहें मतलब बताईये मुझे एक सिकिन ए कि जब चुनाओ हुए थे हमारे लोकल तो कुछ पार्टियों के घोशना पत्र में तो ये तक लिखा हुआ था कि चुनाओ जीट जाएंगे तो वो कुत्तों से मुक्ति दिला देंगे और उस बूते पर कई लोगों ने चुनाओ में अच्छा अच्छा लिए अंडों में स इकवाबी दिया उसको तो ये तो एक्चली क्या है ना ये सबके सभी अज्ञान है इनको जरा भी कुत्ते का कर भी नहीं मालूम है इनको कर कर कमल का पता है आप से में को सवाल करना चाहती हूं जैसे चाओदा साथ अभी जो इस्ट्रेलाइजिशन के लिए बचे हैं अब चार को अगर 24 बच्चे हो जाते है छेचे करकर तो अब उनकी भी जिम्मेदारी मेल हूंगी क्या मैं तो 14 को पहली खिला रही हूं तो आपको तो आपने क्या ये सब्जेक के अंदर में लिखित आवेदन दे दिया जी मैंने कलेक्टर के पास में गई जन सुनवाई में पा विखित प्रेग्नेंट होंगी यदि डिलेवरी के लिए डियू होंगी या यदि इनोंने बच्चे दे दियो होंगे तो उनको कौन अडॉप करवाएगा पारशत करवाएंगे हमारे एरिया के मेर करवाएंगे तो पिर तो उनकी टेबल भी रखना पड़ेगा लेजा करके रखना ही पड़ेगा ना क्योंकि उनके आदेशती लॉप हुए हैं यहां पर और में थोड़ी है रिस्पॉंस्पोलिटेश्ट और देखिए ऐसा है कि कहीं पर कोई एकदम कहीं कोने में सुनसान जंगल के अंदर कहीं पर कोई डॉप बच्चे दे रहा हो तो समझ में आता मुझे जानते हैं तो केचर आएंगे तो आपी क्या प्रॉब्रम आती केचर भेजे तो होंगे न अगर निगम ने तो फिर क्या हुआ अब वो उस गेट पे भी लॉक लगाए देख रहे हैं अच्छा एक सकेड में जूम करके देखिए यह जो दर्वाजा है यह दर्वाज इस दर्वाजी को इदि खोलते भी है यह जो दर्वाजा है तो यहां से अब वहाँ जाने के लिए तो सबसे पहले कैचर को भी एक बोट लगीगी नगर निगम को सफाई का दियान देना है तो इन सब चीजों पर क्यों देती है धियान हां पर यह सब सफाई करवाएं विल से आपको लगता है कि हम डॉक को पकड़वाने के अंदर में प्रशाशन की मदद कर सकते थे लेकिन वो दर्वाजा नहीं खुलने की कारण आज यहालत हो गई कि तीन मेल चार फीमेल और हो सकता है चौविस बच्चे तो आगे भाले भाग में देखते हैं वो दर्वाजा जहां पर आप खुलवाने की बात कर रहे हैं जय है